हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है, ये वीडियो में आपको जो दिखाऊंगा चाइना C R T P C B का जो आउटपुट Transistor है, ये जो आउटपुट Transistor है, लेकिन दोस्तों अलग अलग पीसीबी का जो आउटपुट Transistor है आ, उसका भी ऊपर आपको discuss करूंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों horizontal section का ऊपर मैं part-1 part two और पार्ट थ्री वीडियो बनाया, ठीक है दोस्तों। और ये मैं part-4 video बनाता हूँ और part-4 ही वीडियो में आपको horizontal output transistor के बारे में आपको एक्सप्लेन करके आ, कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको समझाने के लिए कोशिश करूँगा, ठीक है दोस्तों। तो ये वीडियो बहुत ही खास होगा, तो इसलिए ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। और ये पोजीशन पर आप कौन Transistor यूज़ कर सकते हो इसके ऊपर मैं आपको बहुत कुछ क्लियर कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है, फर्स्ट दोस्तों देखिए, ये जो आउटपुट Transistor होता है, ठीक है, ये जो चौड़ा वाला हीट सिंक का पास, ये सभी पीसीबी सीआरटी पीसीबी के अंदर एक आउटपुट Transistor जो बीयू कहता है बहुत टेक्नीशियन, ये जो Transistor होता है ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये Transistor ऑन होने के बाद तब ई एस टी ऑन होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये Transistor का साथ बहुत कुछ सिस्टम है जो कनेक्शन है। पार्ट टू वीडियो में, part-1 video में इस तरह ड्राइंग करके आपको समझाने के लिए मैं कोशिश किया, ठीक है। कोशिश किया कि ई एस टी सप्लाई जो ई एस टी पिन पर एक जाता है और वो ई एस टी पिन का एक पिन पर इनपुट सप्लाई होने के बाद और एक पिन से जो वोल्टेज आउटपुट होता है वो डायरेक्ट ये आउटपुट Transistor ये आउटपुट Transistor का कलेक्टर पिन पर जाता है, ठीक है। तो ये Transistor के ऊपर discuss करूंगा मैं। पार्ट टू वीडियो में ये जो बूस्ट पी एफ सोलह सौ वोल्ट पी एफ है इसका ऊपर मैं discuss किया है। और पार्ट थ्री वीडियो में ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर और driver transistor इसके ऊपर मैं discuss किया, ठीक है। और part-1 video में ये पूरा ड्राइंग के ऊपर मैं discuss किया, ठीक है। आज से ये Transistor का ऊपर आपको discuss करूंगा, ठीक है दोस्तों। ये आउटपुट Transistor है। तो देखिए, तो अधिकतर C R T P C B का अंदर ये Transistor काट जाता है, ठीक है। ये फॉल्ट बहुत देखा जाता है। तो इसका मेन रीजन क्या है, Transistor क्यों काट जाता है, इसके ऊपर मेरे चैनल पर एक अलग सा वीडियो है, तो वो वीडियो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं दे देगा, वो आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो तब भी इस वीडियो में उस टॉपिक के ऊपर थोड़ा सा आपको discuss करूंगा और बहुत कुछ अलग आपको discuss करूंगा, ठीक है। तो देखिए, जब ये ट्रांजिस्टर काट जाएगा, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर काट जाएगा और काट जाने के बाद तो ये सेट कभी ऑन नहीं होगा, ये सेट स्टॉप होता है, स्टॉप हो जाता है, ठीक है। तो ये ट्रांजिस्टर पूरा ही शॉर्ट होने के बाद आ, बहुत कुछ पीसीबी के अंदर देखा जाता है कि उसका इंडिकेटर भी नहीं जलेगा, ठीक है। और चाइना किट का अंदर इंडिकेटर जल सकता है, ठीक है। तो ठीक है, इसका कोई बात नहीं है। एक्चुअली मेनली जो होता है ये ट्रांजिस्टर का जो ये मिडिल पिन है, ठीक है, ये जो कलेक्टर पिन है, ये पिन का साथ ये नीचे वाला पिन और ऊपर वाला पिन ये कभी शॉर्ट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, जब ये ट्रांजिस्टर ओके कंडीशन पर होगा। तो जब ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो जाएगा आपको ज़रूर ये मिडिल पिन से ये पिन शॉर्ट देखने को मिलता है और ये भी पिन शॉर्ट देखा जाता है और तीनों पिन का साथ भी शॉर्ट देखा जाता है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिए। और दोस्तों ये ट्रांजिस्टर का ये दोनों पिन शॉर्ट ही दिखा जाता है क्योंकि पीसीबी का अंदर जब ये कनेक्शन है तो इसी टाइम शॉर्ट यहाँ पर क्वांटिटी शो होगा मीटर का, क्योंकि ये दो पिन का साथ ये नेगेटिव जो होता है ड्राइवर का, ये दो पिन का अंदर कॉयल है, ये कॉयल का वजह ये दो पिन शॉर्ट देखा जाता है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, आपको और अच्छा करके देखने की कोशिश करता हूँ। ये जो दो आउटपुट transistor आउटपुट transistor का दो पिन है, ये एक बेस पिन और ये एमीटर पिन, ये दो पिन का साथ एक कॉयल है, ड्राइवर कॉयल। ये कॉयल कनेक्शन का बजाय ये दो पिन शॉर्ट देखा जाता है, लेकिन ये जो सप्लाई पिन होता है कलेक्टर पिन, ये पिन का साथ कभी शॉर्ट देखने को नहीं मिलेगा। आप ध्यान दीजिए, जब ये पिन पर शॉर्ट देखेगा तो आप जरूर ये ट्रांजिस्टर का एक बार ओपन करके आपको चेक करके देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ओपन करके चेक करके देखने के बाद तब भी ट्रांजिस्टर को ओपन करने के बाद ये मिडिल पिन का साथ ये पिन शॉर्ट देखेगा और ये पिन शॉर्ट देखेगा तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि इस इस पर एक बूस्ट पीएफ है, ठीक है, ये भी प्रॉब्लम हो सकता है। और ये जो लाइन जाता है ये एस टी का पिन का अंदर, और ये जो एस टी का सप्लाई पिन होता है यहाँ पर एक कैपेसिटर है नेगेटिव का साथ, ये भी शॉर्ट हो सकता है। और ये जो रेजिस्टेंस है लो ओम्स का, लो वैल्यू का रेजिस्टेंस है, और इसका अंदर एक कैपेसिटर है, ये भी शॉर्ट हो सकता है। और ये जो डायोड है ये भी शॉर्ट हो सकता है, ठीक है, और ई एस टी भी शॉर्ट हो सकता है। अब ध्यान दीजिए, ठीक है। तो आउटपुट सेक्शन शॉर्ट का ऊपर डिटेल एक वीडियो बना के रखा है, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो आइए, तो ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के बाद मान लो ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गया, ये तो प्रॉब्लम अधिक देखा जाता है, कुछ भी सेट हो सकता है, चाइना का पीसीबी हो और अलग कुछ भी ब्रांडेड कंपनी का पीसीबी हो, तो वो आउटपुट ट्रांजिस्टर आप फर्स्ट शॉर्ट देखेगा तो आप एक बार ई एस टी सप्लाई का रेजिस्टेंस एक बार चेक कीजिए, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के बाद अधिक टाइम ये रेजिस्टेंस ओपन हो जाता है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिए। तो ये तो एक बात हो गया। और दूसरा बात, ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के बाद जब आप न्यू ट्रांजिस्टर लगाएगा, न्यू ट्रांजिस्टर लगाने का पहले, ठीक है, न्यू ट्रांजिस्टर लगाने का पहले ये ट्रांजिस्टर को फर्स्ट ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद सेट पर लाइन देके ये जो E S T supply point है, ये पॉइंट पर आपको वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, ठीक है। अधिकतर जो सेट होता है यहाँ पर आपको एक सौ दस वोल्ट देखने को मिलता है, ठीक है।
तो इसीलिए आपको एक डैमी लोड कनेक्शन करके देखना पड़ेगा। डैमी लोड मतलब एक हंड्रेड वाट बल्ब, ठीक है, ये पिन पर कनेक्शन करके और नेगेटिव के साथ कनेक्शन करके आपको लाइन देके देखना पड़ेगा कि यहाँ पर हंड्रेड टेन वोल्ट मौजूद है कि नहीं है। और दोस्तों हंड्रेड टेन वोल्ट ये लाइन पर आप dummy load hundred watt lamp नहीं लगाएगा तो यहाँ पर थोड़ा सा वोल्टेज हाई देखा जाता है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये पॉइंट पर ये जो कैपेसिटर है और ये जो सप्लाई लाइन, ये नेगेटिव के साथ कनेक्शन है कैपेसिटर, तो यह दो पॉइंट पर आपको हंड्रेड वाट बल्ब कनेक्शन करके देखना पड़ेगा कि यहाँ पर हंड्रेड टेन वोल्ट ओके है कि नहीं है। तो दोस्तों सैमसंग का जो पीसीबी होता है ये पॉइंट पर एस टी सप्लाई पिन पर one hundred twenty five volt देखा जाता है, ठीक है। और सेलोरा जैसा इस टाइप कुछ पीसीबी है जो उसका E S T supply only nineteen volt है, ठीक है, nineteen volt nine zero nineteen volt E S T supply होता है। तो ये पीसीबी मार्केट पर अभी बहुत कम है, दिखा नहीं जाता है इस टाइम। तो एक्चुअली हंड्रेड टेन वोल्ट ही अधिक सेट देखा जाता है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिए। तो हंड्रेड ट्वेंटी फाइव वोल्ट का ऊपर अधिक ई एस टी सप्लाई आप देखेगा तो इसी का रीजन से ये आउटपुट ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट हो सकता है, ये आप ध्यान दीजिए। क्या बात है आपको, E S T supply hundred ten volt का अधिक, ठीक है, होगा और ई एस टी सप्लाई जो पीसीबी का सिस्टम जितना होता है उसी से ज़्यादा वोल्ट यहाँ पर आएगा तो वो डायरेक्ट वोल्ट या आउटपुट ट्रांजिस्टर पर जाता है और उसी का रीजन से आउटपुट ट्रांजिस्टर काट जाता है। ये फर्स्ट सप्लाई को आपको ध्यान देना पड़ेगा, ये एक बात। और दो नंबर बात जो होता है, ये ट्रांजिस्टर सप्लाई ओके देखने के बाद ट्रांजिस्टर न्यू लगाए, न्यू लगाने के बाद आप सेट पर लाइन दीजिए और स्टैंड बाई से ऑन कीजिए। स्टैंड बाई से ऑन करने के बाद आप देखिए ई एस टी ऑन होता है कि नहीं। तो ई एस टी ऑन होने के बाद दो तीन मिनट आप छोड़ दीजिए सेट को ऑन करके, और दोस्तों उसका बाद सेट को दोबारा ऑफ कीजिए। ऑफ करने के बाद ये ट्रांजिस्टर को आप उंगली से टच करके देखिए ये ट्रांजिस्टर ओवर हीट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। आप ध्यान दीजिए, ट्रांजिस्टर न्यू लगाने के बाद हंड्रेड टेन वोल्ट ओके देखने के बाद कुछ टाइम दो चार मिनट एक दो मिनट आप ऑन करके रखने के बाद ये ट्रांजिस्टर पर टच करके देखिए हीट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। और उसी का समय योग का जो कनेक्शन होता है, ये जो योग का कनेक्शन का पॉइंट है, आप जरूर योग का कनेक्शन पॉइंट को आप ओपन करके रखिए, ठीक है। फर्स्ट योग का कनेक्शन आप मत दीजिए, ये आप ध्यान दीजिए। तो ओनली सेट को नॉर्मल सा ऑन करना पड़ेगा। ऑन करने के बाद देखिए हीट हो रहा है कि नहीं। तो अब देखेगा कि ये ट्रांजिस्टर नॉर्मल सा हीट नहीं हो रहा है, तो ई एस टी ऑन है, तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि ये सेक्शन पूरा ही ओके है, ठीक है। और अब देखेगा कि ये ट्रांजिस्टर बहुत हीट हो जाता है, तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि ये पी एफ भी, बूस्ट पी एफ जो सोलह सौ वाला पी एफ होता है, ये भी फॉल्ट हो सकता है, ये आपको फर्स्ट चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। और जिसका जिस वैल्यू है वही वैल्यू फर्स्ट आपको लगा के देखना पड़ेगा और न्यू पी एफ आपको लगा के देखना पड़ेगा, ठीक है। ये तो एक बात हो गया। उसका बाद आपको और दो चार मिनट आपको ऑन करके देखना पड़ेगा। ऑन करके देखने के बाद आप यहाँ पर टच कीजिए सेट ऑफ करके, ये ट्रांजिस्टर हीट होता है कि नहीं। तो उसके बाद ये ट्रांजिस्टर हीट होगा तो आपको ये ई एस टी को आइडेंटिफाई करना होगा कि ई एस टी भी फॉल्ट हो सकता है, ठीक है। तो आपको ई एस टी चेंज करके देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जब देखेगा कि ये ट्रांजिस्टर नॉर्मल है, हीट नहीं हो रहा है, तो तो लगता है कि ये ई एस टी भी ओके है, पी एफ भी ओके है। तो उसका बाद आपको ई ओ कॉयल कनेक्शन करके देखना पड़ेगा, ठीक है। कभी कभी होता है कि ई ओ का ई ओ कॉयल शॉर्ट होने के लिए, जो ई ओ कॉयल होता है पिक्चर ट्यूब का साथ कनेक्शन है, ई ओ कॉयल शॉर्ट होने के लिए ये ट्रांजिस्टर काट जाता है, ठीक है। तो दोस्तों जब ये सब कुछ देखने के बाद, ई ओ कॉयल लगाने के बाद जब देखेगा कि ये ट्रांजिस्टर रुक गया और ओवरहीट नहीं हो रहा है, तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि सब कुछ ओके है। तो आप उसका बाद टीवी को छोड़ सकते हो पार्टी को, ठीक है। और ये कॉयल लगाने के बाद देखेगा कि ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गया, तो आपको सीधा ही आइडेंटिफाई करना होगा कि ये कॉयल फॉल्ट है, तो आपको ये कॉयल चेंज करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये तो बात हो गया। और एक बात, ये जो आउटपुट transistor होता है, ये output transistor normal C R T kit के अंदर कुछ अलग नंबर यूज़ होता है, और जो Ultra slim पीसीबी होता है, ठीक है, जो Ultra slim पीसीबी उसका अंदर कुछ अलग टाइप transistor यूज़ होता है। तो आइए इसको ऊपर मैं आपको discuss करता हूँ, ठीक है। तो आपको बता देता हूँ कि ये जो transistor होता है, transistor का सिंबल आपको एक बार करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये एक transistor का सिंबल है, ठीक है, ये एक transistor का सिंबल है। ये बेस पिन होता है और दोस्तों ये कलेक्टर पिन होता है और ये इमीटर पिन होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये transistor का जो सिंबल है और ये जो transistor का, ये transistor को transistor दो टाइप का होता है, एक एन पी एन transistor और एक पी एन पी transistor होता है। तो दोस्तों ये आउटपुट सेक्शन पर जो transistor यूज़ होता है वो एन पी एन transistor होता है, ठीक है, एन पी एन transistor होता है, ठीक है। आप ध्यान दीजिए, एन पी एन transistor होता है। और ये एन पी एन जो ट्रांजिस्टर जो ये पीसीबी का जो पावर सेक्शन का अंदर जो ट्रांजिस्टर यूज़ होता है ये भी एन पी एन ट्रांजिस्टर होता है, ठीक है। तो बहुत कुछ सेट पर देखा जाता है कि ये पावर का जो ट्रांजिस्टर ये आउटपुट सेक्शन पर भी यूज़ होता है, ठीक है। तो दोनों ट्रांजिस्टर का कुछ फ़र्क होता है, आपको बता देता हूँ। अधिकतर जो आउटपुट ट्रांजिस्टर होता है इसका अंदर एक डायोड देखा जाता है, ठीक है। एक्चुअली ये बाहर से नहीं देखा जाता है, ये ट्रांजिस्टर का अंदर ही एक डायोड यूज़ होता है, ठीक है। ये ट्रांजिस्टर का अंदर एक ये कलेक्टर और इमीटर से एक डायोड कनेक्शन इसका अंदर होता है, ठीक है। तो दोस्तों वो ट्रांजिस्टर ऐसा ही देखा जाता है, लेकिन इसका बाहर कुछ भी ट्रांजिस्टर नहीं है, लेकिन इसका अंदर इस टाइप एक कनेक्शन होता है, कलेक्टर और एमीटर का साथ एक डायोड होता है, ठीक है। ये तो एक बात हो गया। और दोस्तों आउटपुट ट्रांजिस्टर का और एक जो फंक्शन होता है, ये जो बेस होता है, ये बेस पिन का साथ, ठीक है, ये जो एमीटर पिन होता है बीच में एक रेजिस्टेंस, ठीक है, बीच में एक रेजिस्टेंस होता है। ये जो रेजिस्टेंस बीच में, तो ये रेजिस्टेंस का वैल्यू अलग अलग ट्रांजिस्टर का नंबर का ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। अलग अलग ट्रांजिस्टर का नंबर के ऊपर ये रेजिस्टेंस का वैल्यू डिपेंडेंट होता है। तो किस तरह ये रेजिस्टेंस वैल्यू होता है, आ, कुछ कुछ ट्रांजिस्टर का ये थर्टी फाइव ओम्स, ठीक है, थर्टी फाइव ओम्स ओनली। कुछ कुछ ट्रांजिस्टर थर्टी एट ओम्स, ठीक है, कुछ कुछ ट्रांजिस्टर फिफ्टी सिक्स ओम्स, ठीक है, फिफ्टी सिक्स ओम, कुछ कुछ ट्रांजिस्टर एट एट्टी ओम्स का आसपास ये रेजिस्टेंस का वैल्यू यूज़ होता है, ठीक है। और ये ट्रांजिस्टर का ऐसा आपको ड्राइंग करके दिखाएगा तो ये जो ट्रांजिस्टर का तीनों टांग होता है, ये बेस पिन होता है, ये कलेक्टर पिन होता है, ये एमीटर पिन होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए तो दोस्तों, उसके बाद आपको जो देखूंगा इसका जो नंबर, ठीक है, तो ये जो ट्रांजिस्टर का ड्राइंग मैं करके दिखाया, आ, बहुत कुछ ट्रांजिस्टर है, आप नोट कर सकते हो। आ, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए टी टी, ठीक है, टू वन फोर जीरो, ये ट्रांजिस्टर का सिंबल ऐसा होता है, ठीक है। T T two four four zero इसका नंबर ऐसा होता है, ठीक है। और उसके बाद T T two two zero six, ठीक है, T T triple double two double two, ठीक है। और दोस्तों T T twenty one forty, ठीक है, T T twenty one forty two, ठीक है। और दोस्तों अठारह सौ तीन ये कॉमन ट्रांजिस्टर है, बहुत सेट पर यूज़ होता है, ठीक है। और दोस्तों जे, ठीक है, J six eight one zero D, दोस्तों बहुत ट्रांजिस्टर होता है, लेकिन दोस्तों ये ट्रांजिस्टर का जो सिंबल है सभी इस टाइप सिंबल है। लेकिन दोस्तों ये अठारह सौ दो जो ट्रांजिस्टर है, ठीक है, इसका सिंबल ऐसा नहीं है। इसका अंदर जो नॉर्मल सा ड्राइंग है उसका ड्राइंग इस तरह होता है, ठीक है। इसका अंदर डायोड भी नहीं है और रेजिस्टेंस भी नहीं है, अठारह सौ दो का जो सिंबल होता है, ठीक है। तो तब भी ये ट्रांजिस्टर को आप आउटपुट सेक्शन पर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर जो कलेक्टर पिन है और ये जो इमिटर पिन है, यहाँ पर आप अलग डायोड आप लगा सकते हो बाहर से, ठीक है। तो तब लगाने के बाद, एक डायोड लगाने के बाद ये आउट अठारह सौ दो ट्रांजिस्टर ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग करता है, ठीक है। तो आइए दोस्तों आप थोड़ा सा नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं ये जो नंबर का रेजिस्टेंस है और ये जो ट्रांजिस्टर का मटेरियल और इसका जो डायोड, इसका जो नंबर ये जो होता है, इसके ऊपर ये ट्रांजिस्टर का जो अलग अलग नंबर, इसका वाटेज अलग अलग होता है और इसका वोल्टेज कैरी करने का जो रेंज ये भी अलग होता है। तो इसका ऊपर आपको थोड़ा सा discuss करता हूँ, ठीक है। देखिए दोस्तों, नॉर्मल पीसीबी का अंदर, नॉर्मल पीसीबी जो होता है, नॉर्मल पीसीबी का अंदर नॉर्मल पीसीबी का अंदर आप कौन सा ट्रांजिस्टर यूज़ कर सकते हो, आप नोट कर लीजिए। आप अठारह सौ तीन यूज़ कर सकते हो, C five three eight six transistor use कर सकते हो, two four nine nine transistor use कर सकते हो, टी टी ट्रिपल ये two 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 transistor use कर सकते हो, C five two nine six transistor use कर सकते हो, D five zero three six transistor use कर सकते हो, B U T triple one A P X transistor आप यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों आप नोट करके रख सकते हो, ठीक है। और जो ultra slim you ultra slim जो पीसीबी होता है, Ultra slim पीसीबी पर आपको थोड़ा हाई वोल्टेज आपको यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो वो ट्रांजिस्टर ये पोजीशन पर नहीं टिकेगा, ठीक है। वो नॉर्मल जो ये ट्रांजिस्टर लगाएगा तो वो नहीं टिकेगा, वो काट जाता है। तो इसीलिए थोड़ा सा हाई वाट का ट्रांजिस्टर आप इसका काट सकते हो। तो उसी नंबर आपको बता देता हूँ, आप नोट करके रख सकते हो।
डबल टू जीरो सिक्स, इसका वाटेज ज़्यादा है, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर यूज़ कर सकते हो। Six six eight one zero transistor use कर सकते हो, one five one zero transistor use कर सकते हो, one five five triple five, ठीक है, ट्रिपल फाइव ट्रांजिस्टर यूज़ कर सकते हो, two three one zero transistor use कर सकते हो, six zero nine three transistor use कर सकते हो। दोस्तों ये ट्रांजिस्टर का वाटेज बहुत हाई होता है, ठीक है दोस्तों। तो तब भी आपको दो ट्रांजिस्टर आपको बताता हूँ कि उसका जो वाटेज बहुत ही high वाटेज होता है। ये जो actually J six eight one zero D जो ट्रांजिस्टर है, इसका वाटेज भी बहुत हाई है, ठीक है। और इसका साथ आप फाइव टू नाइन नाइन, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर यूज़ कर सकते हो, six zero nine three transistor use कर सकते हो। और ये जो वन फाइव फाइव जो ट्रांजिस्टर, इसका वाटेज आपको बता देता हूँ। ये जो ट्रांजिस्टर ये one five zero zero V डेढ़ हज़ार वोल्ट, ठीक है, ये वोल्ट कैरी कर सकते हो दोस्तों। ये जो ट्रांजिस्टर इतना वोल्ट कैरी कर सकता है। और दोस्तों ये सिलिकॉन का ट्रांजिस्टर है, सिलिकॉन का ट्रांजिस्टर है, ठीक है दोस्तों। और उसी से ज़्यादा वोल्टेज कैरी करने का जो ट्रांजिस्टर है, आप देखिए इसी से ज़्यादा वोल्ट कैरी करने का जो ट्रांजिस्टर है आपको बता देता हूँ। देखिए C five nine zero two, ठीक है। और ये ट्रांजिस्टर पैनासोनिक के अंदर यूज़ होता है। और ये सत्रह सौ वोल्ट, ठीक है, one seven zero zero volt carry करने का इसका आ, आ, जो कैरी करने का जो सिस्टम ये होता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर ये टेम्परेचर जो लेता है ये माइनस फिफ्टी फाइव से माइनस फिफ्टी फाइव से plus one five zero Celsius zero degree Celsius wattage ये कैरी कर सकता है, ठीक है। और दोस्तों आ, उसी से आ, और high watage का एक ट्रांजिस्टर है आ, जो आपको बताता हूँ। देखिए two three one zero F X, ठीक है। ये जो ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर का वोल्टेज कैरी करने का जो ये देखिए ये twenty volt twenty five zero zero ये volt two thousand five hundred volt carry करने का ये ट्रांजिस्टर का क्षमता है, ठीक है दोस्तों। और ये जो टेम्परेचर ये माइनस सिक्सटी फाइव से plus one hundred fifty degree Celsius इसका ये हीटिंग ये कैरी कर सकता है, ठीक है दोस्तों। तो और क्या बताऊंगा आपको, तो ये कुछ अलग अलग ट्रांजिस्टर के ऊपर आपको discuss किया और ये ट्रांजिस्टर को सब कुछ आप नोट करके रख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो इसी वीडियो में यही मैं समाप्त करता हूँ। और दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगा, आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर आप नया है तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर फॉलो कीजिए। और दोस्तों एक बात, ये आउटपुट ट्रांजिस्टर पर इस टाइप बड़ा ट्रांजिस्टर देखा जाता है और कुछ कुछ पीसीबी पर आ, इस टाइप छोटा ट्रांजिस्टर देखा जाता है। तो दोस्तों एक्चुअली इसका कोई मतलब नहीं है। एक्चुअली ये ट्रांजिस्टर का जो पोजीशन होता है, यहाँ पर हीट सिंक जो होता है, हीट सिंक के साथ आपको इस स्क्रू से टाइट करना पड़ता है, ठीक है। तो इसी का हिसाब से आपको छोटा और बड़ा कुछ भी ट्रांजिस्टर आप यूज़ कर सकते हो। Thank you दोस्तों ये वीडियो पूरा देखने के लिए।